पंद्रा अगस्त यानि स्वत्तंत्रता दिवस अर्थाद आजादी यह एक ऐसा शब्द है जो देश के प्रतेक नर और नारी के अंदर एक अलग एहसास पैदा कर देता है इसलिए चाहे बच्चा हो या बुढ़ा, स्त्री हो या पुरुष हर कोई आज के दिन एक अलग उम्मीद और अकानशाओं के बीच यह पर्व मना रहा है 15 अगर सन 1947 में हमारे देश को अंग्रेजों की गुलामी से आजादी मिली थी राश्ट्रे के स्तर पर तो हम आजाद हैं कि दूसरा देश हमें आँखे नहीं दिखा सकता लेकिन क्या भारत सच में आजाद है? क्या हम सच में स्वयम को आजाद महसूस कर रहे हैं? अगर आपका जवाब ना है तो हमें खुद ही इसके बारे में सोचने की ज़रूरत है कि आखिर वो ऐसे कौन से दुश्मन है जिनसे आज भी हमें आजादी की दरकार है पुलिटिकल आजादी के साथ साथ मनुश्व के मन में जो पांच विकार है देविमान है, काम विकार है, क्रोध विकार है, मो विकार है, अहंकार विकार है इन सब विकारों को अगर हम अपने मन से दूर नहीं करेंगे अगर इन विकारों पर विजईनी होंगे, इन विकारों के वशी भूत रहेंगे तो हम कभी भी समाज के अंदर पवित्रता की, शान्ती की कल्पना ही नहीं कर सके यूं तो भारत देश को स्वतंत्र हुए 73 वर्ष हो चुके है और आज इस देश का हर नागरिक, बड़ी खुशी और हर्षो लाज से 74 वा स्वतंत्रता दिवस मना रहा है भारत मा की इस मिट्टी को अपना बनाने में उन स्वतंत्रत सेनानियों का बड़ा योगदान रहा है जिनोंने अपने जीवन और परिवार की परवाना करते हुए खुद को बलिदान कर दिया और देश को आजादी दिलाई हम सभी ये बात जानते हैं कि हमारे देश को अंग्रेजों से स्वतंत्र करने के लिए एक बापू ही काफी नहीं थे परंतु बापू की नेतिक हिम्मत बापू का जुनून बापू ने अपनी वो हिम्मत जोश जुनून और सत्यभान कराया स्वतंत्रता का और वो जुनून उनके अंदर डाला और जिस जुनून से सभी ने यह युद्ध किया और हमारा देश स्वतंत्र हुआ आजादी के इतने वर्ष बाद आज हम खुली हवा में सांसे तो ले रहे हैं लेकिन वर्तमान समय में पूरा विश्व एक ऐसे अधिश्य दुश्मनों से लड़ रहा है जो दिखाई तो नहीं देता परन्तो मनुश्य के सामाजिक ताने बाने को खोकला कर रहा है सुख के संसाधनों रूपी पाहाड पर खड़े भारत का हर नागरिक आज तिरंगे को सलामी दे रहा है और शहीदों को तो याद कर रहा है लेकिन उसे देश के अंदर ही नकरात्मक और आसूरी प्रवितियां लगातार आतंकित कर रही है जबकि देश के शहीदों और खासकर बापू महात्मा गांधी का तो यह सपना था कि भारत देश रामराज्ये बने हर कोई सुखी हो बेफिक्र हो लेकिन आज हम इससे दूर होते जा रहे हैं यह हमारे लिए एक सपनी की तरह हो गया है जब तक पांच विकारों की गुलामी से हमने स्वयम को मुक्त नहीं किया है हमारे साथियों को मुक्त नहीं कराया है समाज को मुक्त नहीं कराया है देश को मुक्त नहीं कराया है अन्य देशों में जो भाई बेने उनको मुक्त नहीं कराया है तो हम सच्छी आजादी का आनंद नहीं ले से आजादी तो हम मनाएं लेकिन ऐसे मकसद के साथ जिससे ऐसे देश का निर्मान हो जहां इन अर्देश्य दुश्मनों का नामों निशानना हो उरादेश वविश्व, राम राजे की ओर बढ़ चले इसके लिए पिताओं के पिता परमात्मा शिव के बताय मार्ग पर चल कर स्वयम के साथ दूसरों को भी श्रिष्टता के लिए प्रिद करें सम्मान भाव, सत्भावना और शान्ती का सामराज्य हो हर नर नारायन और प्रतेक नारी लक्ष्मी जैसी बनने का ख्वाव देखे यह सब संभव हो सकता है जरूरत है योग, राजयोग और अध्यात्मिक ज्यान से जीवन में मानविय मूल्यों को उतार कर आसूरिता को समाप्त करने की यही एक मार्ग है जिससे हम संपूर्ण रूप से आजाद होंगे यही बापु का भी सपना था और परमात्मा शिव का भी इनी अर्थों के साथ स्वतंत्ता दिवस पर आजादी का पर्व मनाएं का प्राइब से cा भी स्वत्तक करने कर दो आजादी का भी से रुप मनाएं